कोविड 19 कोरोना वायरस के 35 नए पॉजिटिव मरीज मिले। जिला में कोरोना वायरस के पॉजिटिव मामलों का कुल आंकड़ा पहुंचा 2877 पर। नए मरीजों में 13 महिलाएं, चोपड़ा कॉलोनी में मिले सात नए मामले। उपायुक्त श्यामलाल पुनिया ने कहा कि सोनीपत में बुधवार को सायंकाल तक कोविड 19 कोरोना वायरस के 35 नए पॉजिटिव मरीज मिले हैं। उनके साथ ही अब जिला में कोरोना वायरस के पॉजिटिव मामलों का कुल आंकड़ा बढ़कर 2877 हो गया है। उपायुक्त ने बताया कि जिला में कोरोना वायरस के नए मामले शहरी और ग्रामीण दोनों ही क्षेत्रों में मिले हैं। उन्होंने कहा कि नए पॉजिटिव मरीजों में तेरह महिला मरीज भी सम्मिलित हैं। नए मामलों में सर्वाधिक मामले चोपड़ा कॉलोनी के हैं, जहां सात नए संक्रमित मरीज मिले हैं। शहरी क्षेत्र के अंतर्गत सेक्टर 15 में दो पॉजिटिव मरीज, सेक्टर 12 में दो, शास्त्री नगर में एक, गन्नौर के शहरी क्षेत्र गांधीनगर में एक, व जैन गली में एक, अशोक विहार सोनीपत में एक, हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में एक और देवनगर में एक संक्रमित व्यक्ति मिला है। ग्रामीण क्षेत्र के तहत भैंसवान खुर्द में संक्रमित व्यक्ति एक, महारा में एक, शेखपुरा में एक, बाखरपुर में एक, जखेड़ी में एक, अकबरपुर बारोटा में एक, पलड़ी कला में एक, राठधाना में दो, राजपुर में एक, पट्टी ब्राह्मणान में एक, शादीपुर में एक तथा बहालगढ़ में एक और मुरथल में एक पॉजिटिव मरीज पाया गया है। उपायुक्त श्यामलाल पुनिया ने बताया कि कोरोना से निपटने के लिए बीपीएस महिला मेडिकल कॉलेज खानपुर कला बेहतरीन कार्य कर रहा है। उन्होंने बताया कि मेडिकल कॉलेज में अब तक विभिन्न जिलों के बारह मरीजों को उपचार के लिए भर्ती करवाया गया है और इनमें से 1207 मरीजों को इलाज के बाद छुट्टी दे दी गई है। फिलहाल मेडिकल कॉलेज में 55 मरीज उपचार करवा रहे हैं। नवीन एवं नवीनीकरण ऊर्जा विभाग गांव के सार्वजनिक स्थलों पर लगाएगी एलईडी लाइटें। नवीन एवं नवीनीकरण ऊर्जा विभाग द्वारा गांव में बिजली की बचत को लेकर एक अभियान की शुरुआत की गई है। अभियान के तहत गांव में सार्वजनिक स्थानों पर एलईडी लाइटें लगा लगाई जाएंगी। अतिरिक्त उपायुक्त मुनीष शर्मा ने इस बारे में अधिक जानकारी देते हुए बताया कि विभाग द्वारा चलाए जा रहे अभियान का उद्देश्य गांव में लोगों तक बिजली बचत के प्रति जागरूक करना है। उन्होंने बताया कि इस अभियान की शुरुआत गांव के सार्वजनिक स्थानों से होगी। अतिरिक्त उपायुक्त ने बताया कि जिला के पंद्रह गांवों में विभाग के निर्देश अनुसार स्कूल, कॉलेज, हॉस्टल, धार्मिक स्थान, पार्क, स्टेडियम, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, अस्पताल, पंचायत घर, गौशाला, आंगनबाड़ी केंद्र, व्यायामशाला व दूसरे सार्वजनिक स्थानों पर 250 एलईडी बल्ब प्रत्येक गांव में लगाए जाएंगे ताकि ऊर्जा संरक्षण के बारे में लोगों को जागरूक किया जा सके। उन्होंने बताया कि इस अभियान के तहत उन स्थानों का चयन किया जाएगा जहां पर जन भागीदारी अधिक होगी। उन्होंने बताया कि इस बारे में पंचायतों से प्रस्ताव लेने के बाद ही उस स्थान और गांव का चयन किया जाएगा। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Haryana at 9 PM news channel. नमस्कार।